हेलो स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और बिजनेस economics यानी व्यावसायिक अर्थशास्त्र का अगला वीडियो हम लेकर के आए हैं जो आपके एग्जाम में 100% मिलेगा ही मिलेगा, और वो है माँग की लोच, elasticity of demand. ये एग्जाम में जरूर आता है और पेपर में जब भी ये प्रश्न आता है तो थोड़ा घुमा करके भी आ जाता है कि, अ, घटते बढ़ती मांग से क्या आशय है आपका, यानी मांग के नियम के बारे में 100% आपसे एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। अब उसको किस तरह से लिखना है, किस तरह से उसके लिए वहां पर आपको प्रेजेंट करना है, तो समझ लो कि वो सारी चीजें आज हम आपके साथ में डिस्कस करेंगे। और इस चैप्टर की दो या तीन वीडियोस होंगी जो आप अगर देख लोगे तो पूरा चैप्टर का चैप्टर क्लियर हो जाएगा। ओके, मांग के जो नियम हैं उनमें से मांग के प्रकार बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो जरूर पूछा जाता है। और एक बहुविकल्पी में भी इससे प्रश्न आ जाता है जो कि अक्सर ये दिया हुआ होता है कि मांग के लोच का सही फार्मूला क्या है, तो मैंने यहां पर लिख दिया है और इसको समझाऊंगा भी। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बीकॉम पार्ट वन में। ये कुछ यूनिवर्सिटी में हो सकता है, आ, किसी और भी ईयर में रखा हुआ हो, लेकिन मोस्टली बीकॉम फर्स्ट ईयर में है ये व्यावसायिक अर्थशास्त्र, और चैप्टर का नाम है मांग की लोच। सबसे पहले हम बात करेंगे मांग की लोच के अर्थ से भी पहले कि मांग का नियम क्या कहता है। ठीक है, देखो मांग का नियम है वो दो चीजों पे डिपेंड है, एक तो कीमत पर और दूसरी पूर्ति पर। ठीक है, देखिए कीमत और पूर्ति ये दो चीजें ऐसी हैं जो मांग के नियम को प्रभावित करती हैं। क्या होता है मांग का नियम, समझेंगे। देखो मांग का नियम ये कहता है कि किसी भी वस्तु की अगर कीमत बढ़ जाएगी, अगर कीमत बढ़ जाएगी तो पूर्ति अगर उतनी ही रही तो कुल मिलाकर के जो उसकी मांग है वो क्या होगी, माइनस हो जाएगी। ठीक है, अगर कीमत प्लस होगी तो मांग क्या हो जाएगी, घट जाएगी। अगर कीमत घटेगी तो मांग बढ़ जाएगी। ठीक है, और पूर्ति कैसी रहेगी, बराबर कंटिन्यू रहेगी। ठीक है, और यहां पर एक चीज मैं बता दूं कि कीमत बढ़ रही तो मांग घट रही है, कीमत घट रही है तो मांग बढ़ रही है। इसका मतलब है कि ये जो मांग का नियम है वो एक बात तो स्पष्ट करता है कि कीमत के घटने से और बढ़ने से मांग की मात्रा में अंतर आ जाता है, लेकिन ये बिल्कुल स्पष्ट नहीं करता है कि मांग की मात्रा में कितना परिवर्तन होता है। आप मेरी बात समझने का प्रयास कीजिए। मांग का नियम ये तो कहता है कि कीमत के बढ़ने से मांग घटती है और कीमत घटने से मांग बढ़ती है, लेकिन वो ये बिल्कुल स्पष्ट नहीं करता है कि कितनी मात्रा में मांग बढ़ती है और कितनी मात्रा में मांग घटती है। ये बात हमें पता लगाने के लिए मांग की लोच का जो नियम है वहां देखना होता है। और कितनी बढ़ती है कितनी घटती है उसके लिए ये फार्मूला है कि मांग की लोच बराबर, अगर कैलकुलेशन करना है तो मांग की लोच बराबर मांग में आनुपातिक परिवर्तन बटे कीमत में आनुपातिक परिवर्तन। ऊपर क्या है, आनुपातिक परिवर्तन, और नीचे भी आनुपातिक परिवर्तन है, बस ऊपर मांग है और नीचे क्या है, कीमत है। बस इतना ध्यान रखना है कि एम के का ध्यान रखना है, एम के से ये याद रहेगा कि ऊपर मांग रहेगी और नीचे क्या रहेगी, कीमत रहेगी। ठीक है, इस तरह से ये फार्मूला आपका कभी गलत नहीं होगा। ये दो मार्क का जो अल्टरनेटिव है हमेशा सही जाएगा। मांग की लोच बराबर मांग में आनुपातिक परिवर्तन बटे कीमत में आनुपातिक परिवर्तन, ये फार्मूला आपको हिंदी में और इंग्लिश में भी इसी का इंग्लिश वर्जन आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं मांग की लोच होती है तो होती क्या है। देखो, मांग का घटना बढ़ना, यही मांग की लोच कहलाती है। लोच शब्द का मतलब ही इलास्टिसिटी से लिया जाता है। इलास्टिसिटी का मतलब होता है वही आपने जो इलास्टिक देखी है उसको अगर खींचोगे तो खींचती चली जाएगी, अगर छोड़ोगे तो कम होती चली जाएगी। सेम उसी प्रकार से यहाँ पर है। मांग क्या होता है कि जब बाजार में बहुत सारी वस्तुएं होती हैं, उन वस्तुओं की कीमत अगर बढ़ती है तो क्या होता है कि जो उपभोक्ता होते हैं उनके स्थान पर दूसरी वस्तुओं का प्रयोग करना शुरू कर देते हैं और उस वस्तु की मांग घटा देते हैं। ऐसे अगर समझ में नहीं आए तो इस तरह से समझोगे कि मान लीजिएगा कि एक तरफ है हमारा देसी घी और एक तरफ है हमारा वनस्पति घी। ठीक है, अब समझ में आएगा। देसी घी की कीमत अगर दो सौ रुपये के जी है तो इसका मतलब है इसकी डिमांड भी कितना 200 यूनिट आ रही है। अगर इसकी कीमत एकदम चार सौ रुपये पर केजी हो जाए तो इसकी जो डिमांड है वो 200 से घट के एकदम 100 पे नहीं आ जाएगी। क्या होगा कि माइनस जरूर होगी, ये चीज का मतलब क्लियर है। लेकिन यहां पर कितनी होगी वो मांग का नियम आपको ये निकाल करके देगा कि उसकी पहले कीमत क्या थी, अब कीमत क्या है, पहले डिमांड क्या थी तो अब डिमांड क्या होगी। वो तीन पॉइंटों पे चौथा निकालता है। आगे हम इसके न्यूमेरिकल भी सिखाएंगे। लेकिन यहां पर मैं बता दूं कि वनस्पति घी की कीमत जहां पर पहले सौ रुपए केजी थी और पता चला कि यहां पर इसके जब दाम बढ़ गए, जब इसके दाम बढ़ने से इसकी जो मांग है वो क्या होगी, कम होगी, तो मांग बढ़ेगी किसकी, इसकी मांग बढ़ जाएगी। और जब इसकी मांग बढ़ जाएगी तो इसकी जो कीमत है इसकी भी क्या होने लगेगी, प्लस होने लगेगी। यही चीज हमारी क्या कहलाती है, मांग की लोच कहलाती है। तो मांग की लोच क्या है? मांग की लोच है कि आवश्यकताओं के आधार पर किसी भी वस्तु की मांग का घटना और बढ़ना क्या कहलाता है, मांग की लोच कहलाता है। और मांग की लोच हमेशा डिपेंड करती है किस पे, वस्तु की कीमत में परिवर्तन पर। ठीक है, अब ये तो हमारा क्लियर हो गया कि मांग की लोच जो होती है वो क्या होती है, मांग का नियम भी क्लियर हो गया और यहां पर मांग की लोच का फार्मूला भी क्लियर हो गया। लेकिन मांग को घटना और बढ़ना होता किन कारणों से है, किन कारणों पर यह डिपेंड करता है। देखिए, जब किसी की पूर्ति घट जाए, जब मनुष्य की आवश्यकताएं बहुत तेजी से एक ही वस्तु पर पहुंच जाएं, जब मनुष्य एक आदत में किसी चीज़ के लिए ले आए तो समझ लो कि उन चीज़ों की जो डिमांड है बहुत कम प्रभावित होती है, यानी कीमत बढ़ती रहेगी लेकिन उनकी डिमांड में इतना परिवर्तन नहीं होगा जितनी दर से वो कीमत बढ़ती चली जा रही। इसको और अच्छे से समझने के लिए मांग को प्रभावित करने वाले तत्व और मांग के प्रकार, ये दो वीडियो आगे बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उनके लिए हम देखते हैं। तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो इसको संक्षेप में समझाने के बाद में हम अगले वीडियो पे पहुंचते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।